Hi guys welcome to my new video so कैसे हैं आप सभी? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताने जाऊंगा कि गाड़ी को इंटीरियर कैसे मेंटेन रखें, कि गाड़ी का इंटीरियर टाइम टू टाइम कैसे, जैसे बाहर से हमने मेंटेन रखनी होती है गाड़ी, वैसे ही इंटीरियर को कैसे मेंटेन रखें। बाहर वाला भी सिंपल था, अंदर वाला भी सिंपल है। इंजन के लिए भी बताएंगे और बूट के लिए भी बताएंगे। बूट वाला भी आसान है, इंजन वाला भी आसान है। तो अभी हम इंटीरियर के बारे में बात करेंगे। तो आपने क्या करना है, गाड़ी को हमेशा पॉलिश नहीं मारनी है। हाँ दोस्तों, पॉलिश नहीं मारनी है। इसको क्या करना है, जब आपने कोई मतलब थोड़े दिन हो जाए, जैसे महीना, महीने में एक बार आपने क्या करना है, एक कटोरी लेनी है। कटोरी में आपने डालना है पानी, पानी में आपने डालना है थोड़ा सा शैम्पू, शैम्पू में आपने उसको रब करना है और ब्रश लेना है, जो टूथब्रश होता है ना, उसको लेना है, जो पुराना कोई आप टूथब्रश देख लेना, उसको लेके आपने यहाँ पे रब करना है। रब करने से क्या होगा, जो इसके ऊपर पहले का मतलब झाग उठनी चाहिए, झाग जैसे ही उठेगी तो वैसे ही क्या होगा, आपकी गाड़ी से जो कचरा होगा, गाड़ी से पहले मतलब पॉलिश कर करके आपका लग गया होगा। पॉलिश से भी कचरा लगता है क्योंकि पॉलिश जो है एक शाइनी मटेरियल कर देती है आपका, और जैसे ही उस पर धूल पड़ती है वो धूल उस पर जम जाती है। तो उसको हमने वैसे रब करके लगना चाहिए। जैसे आपको रफ सरफेस जितनी भी दिख रही है ना, रफ सरफेस, ना कि प्लेन पे नहीं करना, रफ जितनी भी सरफेस है ना, रफ सरफेस पे करना है। और गाड़ी के मैट जो हैं वो निकालने हैं, उनको भी टाइम टू टाइम वॉश करना है जब आपने अपनी गाड़ी को वॉश करना है। और जो गाड़ी के नीचे वाला सरफेस है उसको वैक्यूम करना है। वैक्यूम अगर आप ना कर सकें उसको कपड़े से साफ़ कर लें, जो गंद है उसको धीरे धीरे करके निकाल लें। अगर वैक्यूम करेंगे, अगर वैक्यूम का अफोर्ड नहीं कर सकते क्योंकि बार बार हमने गाड़ी धोनी है तो इतने पैसे हमने कहाँ से लाने हैं, तो हमने क्या करना है, वैक्यूम कर लेना है। पचास रुपये देने हैं अपने गाड़ी जहाँ से वॉश करवाते हैं, और वैक्यूम सिर्फ इंटीरियर वैक्यूम करवाना है अपना। उससे क्या होगा, वो इंटीरियर वैक्यूम वैक्यूम भी हो जाएगा और साफ़ भी हो जाएगा। और ये जो आप देख रहे हैं स्विचेस वगैरह, जो पावर विंडो के स्विच होते हैं, इसको आपने क्या करना है, यहाँ पे जो है ना ये साफ़ नहीं होती है जगह, तो आपने छोटा सा कोई कपड़ा लेना है, माइक्रो कपड़ा, माइक्रो फाइबर क्लॉथ लेना है, उसको यहाँ पे ऐसे घुमाना है अंदर से, जिससे साफ़ हो जाए। और विंड्स के लिए आपने क्या करना है, विंड्स के लिए एक लिक्विड आता है, उससे भी आपने विंड्स को साफ़ कर लेना है। ज़्यादा मतलब साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, बस मेन मेन मैट कर दिए साफ़, सीट को मतलब गीला कपड़ा मार के ऊपर पॉलिश मार दी और नीचे मार दिया, ये जो सरफेस है इसको कर दिया। और साथ ही साथ आपने क्या करना है, गाड़ी की चाबी जो होती है, जो ऐसी चाबियाँ होती है ना, मैं आपको दिखाऊं, ऐसी जो चाबियाँ होती है ना, इसको कवर में तो रखें रखें, लेकिन इसको टाइम टू टाइम साफ़ कर लें क्योंकि इस पर भी बैक्टीरिया आ सकता है। तो गाड़ी को हफ्ते में हफ्ते में कह रहा हूँ, महीने में एक बार सैनिटाइज ज़रूर कर लें। सैनिटाइज़र लेना है, कपड़े पे लगा, सैनिटाइज़र हर जगह छिड़कना है और कपड़े से पोंछ देना है। फिर पानी लेना है, पानी मतलब पानी कौन सा, ऐसे ज़्यादा सारा पानी ना लें क्योंकि यह इलेक्ट्रिक है सब कुछ, तो ये ख़राब भी हो सकता है। आपने क्या करना है, पानी लेना है, पानी गीला कपड़ा लेना है, सारी जगह मार देना है। और जो पीछे की साइड है ना, जो जहाँ पे टिगोर, तो वहाँ पे हाथ भी नहीं पहुँचता है, उससे क्या करना है, आपने गीला कपड़ा लेना है और कोई छोटा सा वाइपर या कुछ भी स्टिक सी लेके उसके पीछे गीला कपड़ा मार देना है, उससे वो साफ़ हो जाएगा।
और शीशे को क्लीन करने वाली वीडियो मेरी अलग से होगी। और अगर मेरी वीडियो आपको ये वाली अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नहीं हो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं गाइस जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching guys, bye.